अगर आप भी चार पहिया गाड़ी से कहीं जाते हैं और हाईवे पर टोल देने के चक्कर में कहीं पहुँचने में देरी कर देते हैं तो अब आपकी ये परेशानी दूर होगी, क्योंकि अब आपको टोल टैक्स नहीं देना होगा। ये खुद नितिन गडकरी ने कहा है। अब आपको ना ही टोल देना है और ना ही हाईवे पर अपनी गाड़ी को रोकना है। फिर तो अब सभी वाहन चालकों के बल्ले बल्ले हो गए। अगर आप भी यही सोच रहे हैं तो फिर रुकिए और आगे खबर देखिए, आपको हम बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है और आखिर क्यों अब देश में सभी हाईवे से टोल प्लाजा हट जाएंगे और उसके बाद कौन से नए नियम का पालन आपको करना होगा और कैसे अब भारी भरकम टोल टैक्स से आपको छुटकारा मिलेगा, इसकी भी जानकारी आगे खबर में आपको हम जरूर देंगे। मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। देश में अगर सबसे बेहतर तरीके से कोई काम हुआ है तो वो है सड़क और परिवहन के क्षेत्र में। केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी की अगुवाई में देश ने कई तरह के विकास कार्य को देखा है, चाहे सड़क की बात हो या फिर फास्ट टैग जैसे योजनाओं की। परिवहन को बेहतर तरीके से जारी रखने में उनका काफ़ी ज़्यादा योगदान रहा है, जो कि बेहद ही सराहनीय है। और इसी को आगे बढ़ाते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने एक और ऐलान कर दिया है, जिसके तहत अब आपको टोल टैक्स से छुटकारा मिल जाएगा। वैसे भी पहले से ही फास्ट टैग के आ जाने के बाद टोल प्लाजा पर कई तरह के बदलाव देखे गए हैं। लोगों को अब पहले जैसी परेशानी नहीं होती है। कई नए नियम लागू हुए थे जिसमें हर चार पहिया वाहन में फास्ट टैग लगाना अनिवार्य कर दिया गया था। लेकिन अब एक और खबर सामने आ रही है जहां ये कहा जा रहा है कि अब आपको भारी भरकम टोल टैक्स से निजात मिलेगा। कई लोगों को टोल टैक्स पहले देना होता था, अब उसको लेकर सरकार ने एक और गाइडलाइन जारी कर दी है और ये जानकारी दी गई है कि अब आपको टोल टैक्स में छूट दी जाएगी और इसका फायदा वैसे लोगों को दी जाएगी जो सरकार के द्वारा एक लिस्ट जारी की गई है। उस लिस्ट में अगर आप शामिल होते हैं, वो पद आपके पास है, तो फिर आपको टोल टैक्स से छुटकारा मिल जाएगा। ऐसे में जो लिस्ट सामने आई है उसमें भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मुख्य न्यायाधीश, उपराष्ट्रपति, राज्य के राज्यपाल हो या फिर कैबिनेट मंत्री हो, सुप्रीम कोर्ट के जज के साथ साथ रक्षा मंत्रालय और दिव्यांगों के लिए जो मैकेनिकल वाहन बनाए जाते हैं उनको टोल टैक्स अब नहीं देना होगा। एनएचएआई के द्वारा चार पहिया वाहन चालकों से टोल टैक्स वसूला जाता है और आप कहीं दूर सफर कर पर जा रहे हैं तो आपको उस वक्त टोल पर रुकना होता है, टोल टैक्स चुकाना होता है, तभी आप आगे बढ़ पाते हैं। वहीं अगर आप दो पहिया वाहन से सफर करते हैं, टोल टैक्स आपसे नहीं वसूले जाते, क्योंकि दो पहिया गाड़ी खरीदते वक्त ही ग्राहकों से रोड टैक्स ले लिया जाता है और बाकी टोल टैक्स की राशि वाहनों की लंबाई के हिसाब से वसूलने का ये नियम है। तो वहीं अगर कोई अकेले सफर कर रहा है, यानी कि गाड़ी में अकेले है, उसका टोल जो जो उसको चुकाना होता है वो अलग होता है, उसकी कीमत अलग होती है। अगर आप कहीं से वापस लौट रहे हैं तो उस समय भी टोल टैक्स देने का अलग ऑप्शन आपको दिया जाता है। इसके अलावा जो हर रोज हाईवे से होकर आते जाते हैं उनके लिए अलग सुविधा दी जाती है। बाकी अगर आपको एक टोल से अक्सर आना जाना होता है तो बैंक जाकर आप मंथली पास भी बनवा सकते हैं। अगर केंद्रीय मंत्री की माने तो कुछ नियम में बदलाव करने के बाद इसे जल्द ही देश में लागू किया जा सकता है। बाकी अब आप इन सारे नियमों को लेकर क्या कुछ अपनी राय रखते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में आप साझा कर सकते हैं। और बाकी इस मामले में कोई नई जानकारी सामने आएगी तो वो भी आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहे जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे पीयूष और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।